हेलो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में UP Board class 12th के बच्चों के लिए इंग्लिश में देख सकते हैं आज हम तीन महत्वपूर्ण Letter Writing बताएँगे और आज की इस वीडियो में आपको 10 नंबर कंफर्म करा देंगे। आज की इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। अगर आप बोर्ड एग्जाम 2023 देने वाले हैं तो ये जो मैं तीन Letter Writing आपको बताने वाला हूँ, 100% इसमें से एक जो है ना आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे लिख कर भी बताऊँगा एक आपको कि कैसे बोर्ड एग्जाम में लिखना है ताकि एक भी नंबर ना कटे और आपको क्या सावधानियाँ बरतनी है बोर्ड एग्जाम में लेटर लिखते समय, कौन सी चीज को नहीं छोड़ना है, अगर छोड़ देते हैं तो नंबर कट जाता है। तो यही गलती बच्चे बार-बार कर रहे हैं, इसलिए नंबर कट रहा है। तो आज की इस वीडियो में ए टू जेड चीजें हम आपको लेटर लिखने का तरीका बताएँगे और यहाँ पे तीन महत्वपूर्ण पहले लेटर भी बता देते हैं कि कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा अगर आप बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं 2023 या फ्यूचर बोर्ड एग्जाम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। प्लीज लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे इंग्लिश की प्रोज पोएट्री जितने भी आपके बुक्स एंड लिटरेचर के सारे से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराया जा रहा है। आपको इंग्लिश ग्रामर से भी क्वेश्चन कराया जा रहा है, हिंदी से भी, फिजिक्स से भी, सारे सब्जेक्ट की बेस्ट तैयारी इस चैनल पे कराया जा रहा है। तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन क्लिक कर लेना। चलिए सबसे पहले नंबर आपको मैं बता दूँ कि कौन सा इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए लेटर है, कौन सा तैयार कर लेना है। तो ये जो मैं बताने जा रहा हूं आज की इस वीडियो में तीन ठे हैं और महत्वपूर्ण Letter Writing बता रहा हूं, ठीक है। सबसे पहला जो है आपका, यहां पे ध्यान से देखिएगा, first number, write a letter to the editor of a newspaper about frequent breakdown of water supply in your locality. इस तरीके से पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है। आप क्वेश्चन पेपर जो री एग्जाम हुआ है ना उसमें भी देख सकते हैं, मतलब कहीं भी ये क्वेश्चन जो है इसी आधार पे क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, कि write a letter to the editor of a newspaper about frequent breakdown of water supply in your locality. इसका मतलब क्या है कि अपने क्षेत्र में पानी की आपूर्ति बार-बार बाधित होने के बारे में एक समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखिए, यही कह रहा है, ठीक है। तो इस पर मैं बताऊँगा, इस पर लिख करके कॉपी पे, ठीक है। अब दूसरा नंबर तैयार क्या करना है देख लीजिए, ठीक है। एक एक चीज आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है अगर एग्जाम दे रहे हैं तो। Write a letter to the, uh, district magistrate about the nuisance caused by the use of loudspeakers at late night. इस तरीके से भी पेपर में आ रहा है क्वेश्चन कि आप इस पर एक लेटर लिखिए, तो ये कंप्लेंट लेटर कहलाते हैं। जो भी मैं लेटर लेकर आया हूँ कंप्लेंट लेटर, मतलब कि आपको कंप्लेन करना है, ठीक है। तो क्या बोला है कि write a letter to the district magistrate about the nuisance caused by the use of loud speakers at late night. तो इसका मतलब क्या कह रहा है कि किस देर रात तक लाउड स्पीकर का प्रयोग होने से होने वाली परेशानियों को जिला अधिकारी को एक पत्र लिखिए कि देखिए देर रात तक अपने गाँव में या कस्बा में बहुत ज्यादा डीजे जो होता है ना, ध्वनि, ध्वनि उत्पन्न होता है, तो लाउड स्पीकर जो है उससे देर रात तक परेशानियाँ उत्पन्न होती है, लोगों के घरों में गूंजते हैं। तो उस पर एक आपको पत्र लिखना है, कंप्लेन करना है कि ये बहुत सारे हमारे परेशानियाँ हो रही है लाउड स्पीकर से। इस पर आपको बोर्ड एग्जाम में पेपर में पूछता है, ठीक है। तो इस पर भी तैयार कर लेना है। इसके बाद अगला जो है आपका third number, write a letter to the editor of a national daily showing your concern regarding the spate of crimes committed by teenagers. तो कह रहा है इसमें कि किशोरा, किशोरों द्वारा, यानी कि जो किशोर हैं, बच्चे हैं, किशोरों द्वारा किए जाने वाले अप, वाले अपराध की गति के संबंध में अपनी चिंता व्यक्त करते हुए कह रहा है कि एक राष्ट्रीय दैनिक, यानी कि जो है नेशनल डेली शोइंग, यानी कि राष्ट्रीय दैनिक के संपादक को एक पत्र लिखिए। तो तीनों जो मैंने बताया इसमें काफी इंपॉर्टेंट है और आज की इस वीडियो में फर्स्ट नंबर जो है आपका लेटर राइटिंग कंप्लेंट वाला, इस पर हम आपको सिखा रहे हैं। तो चलिए पहला नंबर पर देखते हैं। इसके बाद एक एक करके मैं सभी लेटर्स को लेकर के आऊंगा आपको, ठीक है, तैयार करा दूंगा एक एक लेटर को। चलिए पहला नंबर इसमें क्या कह रहा है, ध्यान समझिए, ध्यान समझ लीजिए। Write a letter to the editor of a newspaper about frequent breakdown of water supply in your locality. कह रहा है इसमें कि अपने क्षेत्र में जहां भी आप हैं वहां के क्षेत्र की बात की जा रही है कि अपने क्षेत्र में पानी की आपूर्ति, जहां पे पानी की समस्या है, आपूर्ति बार बार बाधित होने के बारे में एक समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखिए। पेपर में ऐसे ही पूछेगा तो कैसे लिखेंगे, एक एक चीज आप सीखते चलिए, आप लोग को टाइम मिल चुका है। देखिए सबसे पहले आपको मैं यहाँ पे लेटर राइटिंग सिखा रहा हूँ, एक एक चीज आपको ध्यान से सुनना है, ठीक है। सबसे पहले आप किसी भी अधिकारी को पत्र लिखेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि टू के यहां से स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। कहां से स्टार्ट करेंगे, टू, यहां से टू के यहां से स्टार्ट करेंगे। यहां पे सबसे पहले टॉप में लिखेंगे टू, फिर कॉमा लगा देंगे। इस लाइन में आपको कहीं भी टच नहीं करना, इस लाइन को छोड़ देना है। जैसे ही आपने टू लिखा, टू के बाद इस लाइन को छोड़ दीजिएगा, फिर नीचे आइएगा। अब इस लाइन के ठीक सामने नहीं, यहां से अब छोड़ दीजिए। अब यहां से लिखेंगे द एडिटर, क्या लिखेंगे, कंप्लेंट लिखा, लेटर लिख रहे हैं ना, तो लिखेंगे द एडिटर, ठीक है, द एडिटर। फिर यहाँ पे कमा लगा दीजिए, द एडिटर हो गया ना। इसके बाद ठीक नीचे थोड़ा सा नीचे देखिए, यहाँ पे आपका लिखेंगे इंडियन एक्सप्रेस। अब इसका मैं अर्थ भी आपको हिंदी में समझाऊंगा एक एक चीज का, तो बस अंत तक देखिए। इंडियन एक्सप्रेस, अब यहां पे फिर क्या करेंगे, छोड़ देंगे उसको एक्सप्रेस लिख के। अब ठीक नीचे लिखेंगे न्यू दिल्ली, ठीक है, न्यू दिल्ली, ठीक है। अब यहां पे कमा लगा देंगे, फुल स्टॉप जैसे कमा, ठीक है, इतना हो गया। अब इतना तो चीज आप समझ रहे हैं कि to the editor Indian Express New Delhi, इसका मतलब क्या होता है, टू किस लिए लिखा जाता है, मतलब कि किसी के प्रति आपको ये पत्र लिखना है तो टू मतलब प्रति, the editor Indian Express New Delhi मतलब कि संपादक को, द एडिटर मतलब क्या होता है, संपादक, और यहाँ पे इंडियन एक्सप्रेस न्यू दिल्ली का मतलब कि भारतीय एक्सप्रेस नई दिल्ली को, ठीक है। इतना चीज आपको समझ में आ रहा है ना, इतना फॉर्मेट आपको लिख कर अब यहां से स्टार्ट करेंगे, किसको पत्र लिख रहे हैं तो यहां से इस लाइन को छोड़कर आप टू के ठीक सामने आइए, इस लाइन में लिखेंगे सर, क्या लिखेंगे सर, अब कॉमा लगाकर इस लाइन को फिर छोड़ देंगे और फिर नीचे से क्या लिखेंगे, अब यहीं से स्टार्ट होता है आपका मेन फॉर्मेट। यहां पर लिखेंगे विल, क्या लिखेंगे will you very, very लिखेंगे, आपको अर्थ सहित समझाएंगे, बस समझते चलिए कि एक चीज को, ठीक है। वेरी, अब यहां वेरी लिखेंगे। अब देखिए काइंडली, काइंडली गिव, काइंडली के बाद क्या लिखेंगे give a little place, L I double T L E, little place, इतना लिख लेंगे लिटिल प्लेस। अब यहां से देखिए, अब इस लाइन को छोड़ करके अब यहां से ये सर लिखे नहीं, ठीक इसके नीचे यही वाली लाइन में यहां से लिखेंगे। अब यहां से यही तो चीज सीखना है, एक एक चीज। अब यहां से लिखेंगे to my letter, to my letter. अब इसके बाद क्या लिखेंगे, देखिए इन योर, यहां से लिखे इन योर पॉपुलर, पॉपुलर, ठीक है, पेपर, पॉपुलर पेपर। यहां पे क्या लगा देंगे क्वेश्चन मार्क। कह रहा है इसमें कि सर, सर अपने से बड़े अधिकारी को जो पत्र लिखा जाता है ना बाबू, तो सर लगाते हैं। अब तब इसके बाद ठीक नीचे लिखते हैं will you very kindly give a little place to my little in your popular paper. कह रहा है इसमें कि सर, या आप उसको क्या बोल सकते हैं, महोदय, क्या बोल सकते हैं, महोदय, क्या आप मेरे जो मैं पत्र लिख रहा हूं, क्या आप कृपा करके इस मेरे पत्र को अपने लोकप्रिय पत्र में थोड़ा सा जगह या स्थान दे सकते हैं। इसके बाद क्या करना है, आपको यहां से फिर लिखेंगे, अब ये अर्थ समझाएंगे। अब यहां से प-, पेपर हो गया ना, इसके बाद ठीक यहां से लिखेंगे I want, I want, मैं चाहता हूं, I want, थोड़ा सा उधर नहीं दिख रहा होगा, I want, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ा लेता हूं थोड़ा सा। इसके बाद टू लिखेंगे, आई वांट टू ड्रा, यहां पे लिखेंगे ड्रा योर, यहां पे लिखेंगे your attention, attention towards, towards. अब इसके बाद लिखेंगे द, इसका पूरा अर्थ सहित बताएंगे अच्छे से, पहले समझिए फॉर्मेट का, इसलिए द के बाद लिखेंगे डिफिकल्टीज, डिफिकल्टीज, ठीक है। इसके बाद which, difficulties which the public, public has to face, has to face, has to face. इसके बाद ड्यू टू, यहां पर भी ड्यू लिख सकते हैं, due to frequent, frequent breakdown, Breakdown of water supply, water supply in our, ठीक है, इन, इसके बाद यहां पे लिखेंगे आवर लोकलिटी। अब यहां पे फुल स्टॉप लगा देंगे। अभी इसका अर्थ समझा रहे हैं, फिर पहले इसको पूरा लिख लेते हैं, फिर लोकलिटी इतना कंप्लीट कर लेंगे ना। अब यहाँ पे देखिए डबल इन्वर्टेड कमा में लिखेंगे फ्रेंड्स या फ्रेंडली लिख सकते हैं, तो यहाँ फ्रेंड्स लिख दूं, फ्रेंड्स कॉलोनी। अब यहाँ पे क-, double inverted comma close, full stop लगा दीजिए। वी, अब यहाँ पे लिखेंगे we are in a, we are in a difficult, difficult situation, यहाँ पे सिचुएशन होगा, situation A T U T I O N situation. अब यहाँ फुल लगा दीजिए स्टॉप। अब यहाँ से लिखिए इन, अब यहाँ पे लिखेंगे my opinion, in my opinion, यहाँ पे कम्मा लगा दीजिए, ठीक है। The freak, the यहाँ पे लिखेंगे फ्रीक्वेंट, यहाँ पे लिखेंगे frequent, frequent breakdown, D O W N, breakdown, यहाँ पे ब्रेक डाउन है, ठीक है ना, ब्रेक डाउन ऑफ वाटर। थोड़ा सा क्या ना जल्दी जल्दी में लिखने में थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है, तो वो आपको समझा रहा हूं। Water supply, water supply is due, ठीक है, water supply due to in inefficient, inefficient, inefficient working, working of the, working of the, यहां से water, water supply, water supply, इसके बाद लिखेंगे डिपार्टमेंट। बस इतना फॉर्मेट आपको लिखना है, ठीक है ना। तब जाके आपका जो है ये लेटर जो है कंप्लेंट लेटर कंप्लीट होगा। सबसे पहले यहां से आपको एक एक चीज हम समझाते चलेंगे, आपको ध्यान से बस देखते चलना है। सबसे पहले आपको लेटर राइटिंग बता रहे हैं ना, किस पर, पहला नंबर जो बताए हैं ना कि write a letter to the editor of a newspaper about frequent breakdown of water supply in your locality.
कह का रहा है कि आपको मैंने बताया था, फर्स्ट नंबर में ही बताया था कि कह रहा है इसमें कि अपने क्षेत्र में पानी की आपूर्ति बार बार बाधित जो हो रहा है उसी के बारे में एक समाचार पत्र को संपादक को पत्र भेजना है। तो चलिए इसको पहले समझिए, लिखेंगे पहले यहां से स्टार्ट करिए, टू टू लगाएंगे। टू का मतलब होता है प्रति, किसी के प्रति आप भेज रहे हैं तो यहाँ पे टू लगा देंगे। और टू लगाने के बाद दूसरी लाइन में कुछ भी नहीं लिखना, ठीक नीचे आएंगे, इस सामने से नहीं थोड़ा सा आगे बढ़ के द एडिटर कॉमा लगा दीजिए। एडिटर का मतलब होता है संपादक, जो जो संपादन करने वाला है इस न्यूज़पेपर अखबार छपता है वो एडिटर कहलाएगा। Indian Express New Delhi, editor का क्या नाम है? इंडियन एक्सप्रेस न्यू दिल्ली, मतलब संपादक कौन है? भारतीय एक्सप्रेस नई दिल्ली को इसी के माध्यम से हमें छपवाना है। चलिए अब यहां से स्टार्ट करेंगे। अब क्या लिखना है आपको, फॉर्मेट मेन स्टार्ट यहां से होता है। सर लगाएंगे, किसी भी अपने से बड़े अधिकारी को पत्र भेजने हैं कंप्लेन के बारे में या किसी भी शिकायती पत्र, सर लगाएंगे। इसका मतलब महोदय जी से आप, श्रीमान जी से आप आग्रह करना चाहते हैं कि श्री सर, अब इस लाइन को छोड़ दीजिएगा, नीचे लिखिएगा will you very kindly give a little place to my little in your popular paper, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दिया गया, ध्यान समझिएगा। कह रहा है इसमें कि क्या आप कृपया मेरे पत्र को अपने लोकप्रिय पत्र में थोड़ा सा जगह या स्थान देंगे। अब देखिए, I want to draw your attention towards the difficulties यहाँ पे which the public has to face due to frequent breakdown of water supply in our locality, full stop है। इतने का मतलब मैं आपका ध्यान हमारे मोहल्ले में पानी की आपूर्ति बार बार बाधित होने से जनता को हो रही कठिनाइयों की ओर दिलाना चाहता हूं। आपका ध्यान जो है मैं अपनी तरफ दिलाना चाहता हूं, जो हमारे गांव में समाज में पानी की आपूर्ति की जो परेशानियां उसी पर फोकस कराना चाहता हूं, ठीक है। इसके बाद देखिए, अब यहां से देखिए फ्रेंड्स कॉलोनी, जो हमारे मित्रों की कॉलोनी है, वहां में भी, उसमें भी we are in a difficult situation, हम सभी लोग मिलजुल कर एक कठिनाई, कठिन स्थितियों से सामना कर रहे हैं, ठीक है, कठिन स्थिति में है, ठीक है। इसके बाद देखिए इन my opinion, मेरा तो सलाह यह है, मेरा विचार है कि the frequent breakdown, ये ब्रेकडाउन है, ठीक है ना, breakdown of water supply is due to inefficient working of the water supply department. कह रहा है कि देखिए जल आपूर्ति, जो जल की आपूर्ति है, जल की परेशानियां है, जलापूर्ति बोलते हैं उसी को, जलापूर्ति विभाग की कर्म, देखिए कर्मण्यता के कारण, यानी कि देखिए कर कर्म जो ये परेशानियां है इसके इनफिशिएंट वर्किंग, यानी क, कर्मण्यता के कारण बार बार जलापूर्ति को मतलब ठप हो जा रही है। इसी पर मैं आपसे एक शिकायती पत्र लिख रहा हूं, इसको जल्दी से जल्दी आप इसको सुधरवाइए और ठीक करवाइए। इसी तरीके से पेपर में पेपर में आएगा तो आप इतना लिख दीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद मैं दूसरे नंबर पे भी बताऊंगा कि इस पर कैसे लिखेंगे, लाउड स्पीकर पे कैसे लिखेंगे, और टीना जो ये है आपका तीसरा, सभी पर अगर इसका भी वीडियो अभी देखना चाहते हैं अभी तुरंत डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, इसका भी वीडियो मिल जाएगा। 2022 के बच्चों के लिए बनाए थे, 23 के बच्चों के लिए कुछ अलग ही जरूरी चीजें की तरफ से बना रहे हैं। तो वीडियो को लाइक नहीं है तो लाइक कीजिए और इसका PDF चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.